नमस्ते फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चानल आज के वीडियो में मैं आपसे शेर कर रही हूँ लाल चने की सबजी जो की भोग में चड़ाई जाती है नवरात्री के आखरी दिन जिस दिन राम नवमी होता है या फिर जब हम कन्याओं को भोजन कराते हैं उस वक्त भी इस चनों को अच्छी तरह से भीगा के रखा था कम से कम रात को और सुभे इसे मैंने उबाल लिया उबालते वक्त मैंने इसमें हल्दी और हल्का सा नमक डाला अब हमको मसाला तयार करना है जिसके लिए मैंने यहां पे लिए हैं चार टमाटर अद्रक और हरी मिर्च चितना त कड़ाई ले लिए उसमें डालिए मस्टर ओल या फिर आप घी भी डाल सकते हैं तड़के के लिए आप यह जीरा राई लॉंग इलाइची करी पत्ता हरी मिर्च और लाल मिर्च इनको डालके इसमें टमाटो प्यूरी डाल दीजिए जो हमने अभी पेस्ट रेडी किया था और धीमी आज में ही इसे पकाईए वान टीस्पून इसमें हल्दी डालिए वान टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालिए कि तीखा ना क्यूंकि और इसमें डालेंगे गरम मसाला या चना मसाला और अलका सा पानी डालेंगे ताकि सारे मसाले पक जाएं पांच मिनिट के जब तेल ऊपर आ जाये तब मसाला और ढूम till विल्डशा सिला एक फिल्चाने at the house कम ond5 तक अभूण Люб-कला अजिा ही और जितना थिक छॉइए आपको इस्साब से ही आप इसमें पानी डालें बहुत जादा पानी जैसे चने नहीं बनाने हैं हमें इसे राईस के साथ भी खा सकते हैं पूरी के साथ भी उस तरीके का थिकनेस रखना है इसलिए थोड़ा सा ही पानी डालें पांच मिनिट उबाल लें उसके भनिये के साथ इसकी प्लेटींग कर लें तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी लाइक जरूर कीजेगा अगर नए हैं आप मेरे चैनल पे तो सब्स्राइब करना बिलकुल ना भूलें बेल आइगन जरूर प्रेस कीजे ताकि कोई भी वीडियो आप मेरी मिस ना कर सके हापी राम नाउमी बाई बाई टेक केर थांक यू फो वाच्चिंग